Hey guys, welcome to Talent Funda. So दोस्तों, आज हम करने वाले हैं हमारा टॉपिक आर्टिकल राइटिंग का। सो, सारी चीज़ों को क्लियर करने के लिए, सारे डाउट्स अपने क्लियर करने के लिए वीडियो क्लास तक बने रहिएगा, ठीक है। हम यहाँ पे सारी चीज़ों को क्लियर करेंगे, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले जानते हैं यार आर्टिकल राइटिंग होता क्या है, ठीक है। ये पीस ऑफ राइटिंग होता है, ठीक है, जो लार्ज ऑडियंस तक के लिए होता है, ठीक है, उनके लिए होता है। और इसका जो मोटिव है आर्टिकल का, ठीक है, ये पब्लिश होता है, ठीक है, न्यूज़पेपर, मैगजीन में और जर्नल्स में, ठीक है। और आर्टिकल के थ्रू हम क्या ला सकते हैं, डिफरेंस ला सकते हैं कहाँ पे, वर्ल्ड में। तो ये बात हुई आर्टिकल की, ठीक है। न्यूज़पेपर और मैगजीन में आपने पढ़ा ही होगा। तो ये बात हुई आर्टिकल की कि होता क्या है। अब बात करें फॉर्मेट क्या, कि हम लिखेंगे कैसे, फॉर्मेट कैसे होगा। सबसे पहले हमें बात करनी है टाइटल की, ठीक है। उसके बाद बाय, यार यहाँ पे नाम आएगा, जो भी नाम आपको गिवन होगा, और अगर नहीं है तो आप, आप अपनी पर्सनल डिटेल वहाँ पर नहीं पुट करेंगे, ये याद रखिएगा। वैसे मोस्टली क्वेश्चन पेपर में नाम दिया हुआ रहता है, ठीक है। अब बॉडी जो हमें लिखनी है, ठीक है। सो पैराग्राफ वन टू थ्री में अपन इसको डिवाइड करेंगे तीन पैराग्राफ में। सबसे पहले पैराग्राफ में हम लिखेंगे इंट्रो, ठीक है। सबसे पहले पैराग्राफ में हम इंट्रो लिखेंगे, जो भी टॉपिक है हमारा उसका हम क्या पुट करेंगे, इंट्रो पुट करेंगे। और दूसरे जब हम आएंगे पैराग्राफ में, सो एक चीज सबसे पहले हम इसको ब्रेक करके रख सकते हैं दूसरे पैराग्राफ को, अपने वन टू पैराग्राफ हम इसमें लिख सकते हैं, ठीक है, पैराग्राफ टू में। और हम पैराग्राफ टू में किन किन चीज़ों की बात करेंगे, तो वो है पहला करंट सिनेरियो जो रहेगा, ठीक है, टॉपिक से रिलेटेड, एडवांटेज, डिसएडवांटेज, ठीक है, टाइप्स हो गया, कॉज हो गया, और आपका इफेक्ट, ये सारी चीजें हो गई। और पैराग्राफ थ्री में हमारा आएगा कंक्लूजन, ठीक है, इसमें हम सोल्यूशन और वेज की बात करेंगे। तो ये हमारा फॉर्मेट, ठीक है, इन सारी चीजों को हमें याद रखना है। सो आर्टिकल बनाने से पहले हमें किन किन चीजों का ध्यान रखना है, ठीक है, लिखते हुए अपन को सबसे पहले यार पेन उठाने से पहले आपको सबसे जरूरी काम करना है, वो क्या करना है, पॉइंट्स अलग कर लेने हैं। पॉइंट्स अलग कैसे करेंगे हम, लिखने से पहले ही आप अपने दिमाग में एक आइडिया तैयार कर लो, स्ट्रक्चर बना लो यार कि मैं ये ये सारी चीज़ें लिखूंगा। सपोज आप रेफ कर लीजिए, आप रफ करेंगे तो आपको आइडिया मिल जाएगा कि यार पहले मैं इन चीज़ों को लिखूंगा, दूसरे मैं ये चीज़ें लिखूंगा, फिर ये लिखूंगा, देन ये, फिर ये। सो क्या होगा, इसमें आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा चीज़ों को सोचने में। आप पहले से रफ किए रहेंगे तो आपको ईजिली चीज़ें उठाने में आसानी होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें हो गई। तीसरा, अपना ओपिनियन रखिए, ओपिनियन दीजिए अपना, जो भी है आप सोचते हैं उस टॉपिक से रिलेटेड, क्योंकि सामने वाला यही देखना चाहता है कि आप कितना क्रिएटिव बना सकते हैं अपने तरीके से, कितना क्रिएटिव सोच सकते हैं आप। और उसके बाद ग्रामेटिकल एरर ना हो आपसे, छोटे सेंटेंसेस बनाइए, ज़्यादा बड़े मत कीजिए, एरर में नहीं फंसेंगे इसमें। और न्यूज़पेपर रीडिंग कीजिए, जिससे आपको आइडिया मिलेगा कि आर्टिकल अपन लिखेंगे कैसे, है ना। तो ये काफ़ी हेल्प करेगा आपकी। और क्वेश्चन पेपर में हमें वर्ड लिमिट दी हुई रहती है 150 टू 200 वर्ड्स, इससे अपन को ज़्यादा नहीं जाना है। कई बार हम क्या होता है फ्लो फ्लो में लिखने के चक्कर में वर्ड लिमिट भूल जाते हैं, है ना। सो ऐसा हमें बिल्कुल ये गलती बिल्कुल नहीं करनी, जितना हमें दिया गया है उतने में ही लिखना है। 200 है तो एटलीस्ट हमें 180 में ही रुक जाए, है ना। इतना अपन को करना है, ये नहीं कि 200 से क्रॉस हो गए हम। सो इन चीज़ों का ध्यान रखना है अपन को कि वर्ड लिमिट हमारी जो है वो क्रॉस ना हो सारी चीज़ों का। अब क्वेश्चन देखते हैं कि करेंगे कैसे अपन। सो क्वेश्चन बोल रहा है यहाँ पे कि our performance in the Rio Olympics had told us that we do not pay enough attention to athletes and outdoor games. It is time to, uh, it is time we revise our attitude. Should, uh, sports should be an important part of school daily routine. Write an article in 150 to 200 words in important of outdoor games. You are Aditya Akanksha. तो भाई आपको टॉपिक यहाँ पे दिया हुआ है कि किसमें लिखना है आपको, इंपॉर्टेंट ऑफ आउटडोर गेम्स। आपको हिंट का ध्यान रखना है, जो भी हिंट आपको मिले हुए हैं उन चीज़ों को आपको याद रखना है, ठीक है। और आपका नाम भी यहाँ पे दिया हुआ है कि भाई आप दोनों में से क्या हो, आदित्य आकांक्षा हो, जो भी आपको लगे वो लिखिए आप। वर्ड लिमिट का ध्यान रखना है। और क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि रियो ओलंपिक्स में, ठीक है, इस बार एथलीट्स की परफॉर्मेंस ठीक नहीं हुई, जिससे ये बताया जा रहा है कि दैट हमने ज़्यादा अटेंशन एथलीट्स पे और आउटडोर गेम्स पे नहीं दिया है, ठीक है। सो हम इन चीज़ों को क्या करेंगे, एटीट्यूड चेंज करेंगे और इसे सीरियस लेंगे, और ये स्कूल की डेली रूटीन पे एक इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। तो क्वेश्चन तो भाई हमारे क्लियर हो गया कि क्या बोल रहा है और क्या-क्या चीज़ों को अपन को सोचना है। तो एक आइडिया डिजाइन कर लीजिए, सबसे पहले तो इंट्रो देना है अपन को, ठीक है। इसके बाद हम इसके बारे में बात करेंगे, डिस्क्राइब करेंगे, फिर बेनिफिट बताएंगे, क्या कर सकते हैं हम चीज़ों को, उसके बाद वो बात करेंगे, ठीक है। सो ये सारी चीज़ें का लास्ट अपन कंक्लूजन। सो सबसे पहले शुरुआत हुई हमारी किससे, अपन हेडर दिया हमने, उसके बाद हमने बाय दिया जो भी इस, इसको लिखने वाला है, ठीक है, आदित्य आकांक्षा दोनों में से जो भी है वो एक नाम पुट कर सकते हैं आप, ठीक है। सबसे पहले किससे शुरुआत होगी, इंट्रो से शुरुआत होगी।
Sports occupy a prominent place in the life of a nation. It not only helps keep you healthy and fit, but also important as a recreation event. Unfortunately, in our country, the trend is such that is focuses only on the academic font. ठीक है, सो यहाँ से हमने बताया, आ, बताया स्पोर्ट्स को डिस्क्राइब किया, ठीक है, इंट्रो दिया उन सारी चीज़ों का, ठीक है। आप एग्जाम्पल भी सेट करके बता सकते हैं, क्रिएट, आ, जितना ज़्यादा आप क्रिएटिव बना सकते हैं उतना बनाइए। उसके बाद अपन का ये पैराग्राफ खत्म, सेकंड पे आए अपन। तो अब इसको, इस टॉपिक को के बारे में बात की हमने सेकंड में, ठीक है, सेकंड पैराग्राफ में। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि दैट करंट सिनेरियो क्या था भाई, कि इस बार रियो ओलंपिक्स में चीज़ें अच्छी नहीं हुई, ठीक है, उनकी परफॉर्मेंस वगैरह, ये तो करंट की बात हो गई। अब स्पोर्ट्स के बेनिफिट की बात करते हैं, ठीक है, ये हमने यहाँ पे ख़त्म किया, दूसरे से हमने स्टार्ट किया। तो अब यहाँ पे बेनिफिट की बात कर रहे हैं हम, ठीक है, कि कितने बेनिफिट हैं इसके और सारी चीज़ें। अब इसके बाद लास्ट में हम आना आ जाते हैं कंक्लूजन पे, ठीक है, किसे यार ये हमें एटीट्यूड चेंज करना चाहिए, ठीक है, स्पोर्ट्स के तरफ, और इसे कंपलसरी एक्टिविटी के तौर पे हमें हर स्कूल में क्या करना चाहिए, रखना चाहिए, ठीक है। अगर आपके पास कोई कोट है तो आप उसको लास्ट में लगा सकते हैं, ये भी एक इफेक्टिव रहता है, क्रिएटिव रहता है। तो ये बात हुई आर्टिकल की, हमने डिस्कस की जो सारी चीज़ों को। होप आपको सब क्लियर हुआ होगा, सारी चीज़ें क्लियर हुई होंगी। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट है या कोई प्रश्न है तो नीचे कमेंट सेक्शन में आप आके पूछिए मुझसे। इंस्टा के आईडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है, कई बच्चे आते हैं पूछने, आप भी आ सकते हैं पूछने अगर आपको कोई ज़रूरत लग रही है तो। मैं सबका रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा वहाँ पे। तो दोस्तों इस वीडियो में आज के लिए इतना ही, मैं फिर मिलूंगा आपसे नई वीडियो के साथ। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, दोस्तों को सब्सक्राइब करने को बोलिएगा टैलेंट फंडा। मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। Tata, bye bye.